नमस्कार दोस्तों अब ये भी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी खबर इस वक्त आ रही है उत्तर प्रदेश की राईधानी लखनों में ओडिसा के बाला सोर जैसा एक बड़ा रेल हासा होते होते बच गया है निगवाहा रेलवे स्टेशन के पास नीलांचल एक्सप्रेस टेडी पट्रियों से होकर गुजर गई है गनी मत रही कि लोको पाइलेट की सूझ बुझ से बड़ा हासा होने से बच गया है लोको पाइलेट ने जटके महसूस होते ही ट्रेन रोग दी इसकी सूचना मिलते ही रेलवे अधिकारियों में हड़कंप मच गया है DRM ने पूरे मामले में जाच के आदिस दिये हैं मिल रही जानकरी के मतादिक नीलांचल एक्सप्रेस को जिस पट्री से गुझारा जारा था वे करीब 7 मीटर तक टेड़ी थी जब लोको पाइलेट को जटके महसूस हुई तो उसने ट्रेन रोख दी जिसके बाद इसकी सूचना रेलवे के अधिकारियों को दी गई है आनन फानल में मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने जाच की तो कहा गया कि गर्मी के उज़े से पट्रियां टेड़ी हो गई थी लेकिन अधिकारी इस जवाब से संतुष्ट नहीं थे जिसके बाद डियारम ने पूरी घटना के जाच के आदिश दिये ही हालांकि बाद में टेड़ी हुई पट्रियों को मरमत करवा कर दुरस्त के गया है लेकिन पूरे मामले में कहीं ने कहीं बड़ी लापरवाई देखने को मिल रही है पट्री टेड़ी होने के बावजूद ट्रेन का गुजरना किसी बड़े हादसे को न्योता हो सकता था फिलाल जांच के बाद ही पता चल सकेगा लेकिन अब तक की सबसे बड़ी बिग ब्रिक नीजिस वक्त आ रही है जहां नीलांचल एक्सप्रेस ट्रेन टेड़ी पट्रियों से गुजर गई है दोस्तो बहुती बड़ा हादसा होने से बच गया है यहां लोको पाइलिट की सूजबूज से यह बड़ा हादसा टला है बतादे कि अभी दो हफ्ते पहले ही ओडिशा की बालिस्वर में भयानक ट्रेन हादसा हुआ जिसमें 290 लों की मोत गई है एक हजार से ज्यादा यात्री घायल हुए थे और अब उस तो बहुती बड़ा हादसा टल गया है अलट रहें स्रक्षित रहें